हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सभी। Exam Originals के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है अदिति कुशवाहा और आज के वीडियो में मैं आप लोगों को हाल ही में हमारी कंट्री के रिजर्व बैंक यानी कि RBI के द्वारा जारी किए गए एक फैसले के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाली हूँ। RBI का ये जो फैसला है वो इससे रिलेटेड है कि अब हमारी कंट्री के साथ जितने भी देशों का अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होता है वो अब रुपए में भी किया जा सकेगा, क्योंकि अभी तक जो व्यापार है वो dollar में किया जाता था। क्योंकि अगर हम लोग बात करें इंटरनेशनल लेवल पर कोई भी जो व्यापार किया जाता है वो उस करेंसी में किया जाता है जिस पर लोगों का भरोसा होता है, जिसकी जो अर्थव्यवस्था है वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत होती है। तो अमेरिका जो है वो आप लोगों को पता ही होगा कि स्टार्टिंग से ही एक सुपर पावर की तरह रहा है। तो इसी वजह से ऑल ओवर वर्ल्ड में जितना भी व्यापार किया जाता है वो dollar में किया जाता था, लेकिन अभी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हुई हैं जिसकी वजह से अब हमारी कंट्री जो है उसने भी एक काफ़ी बड़ा चेंज करने का सोचा है। और वो चेंज ये है कि अब हमारी कंट्री की जो करेंसी है जो कि रुपए है उसमें भी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार किया जा सकेगा। ऐसे कई देश हैं जिन्होंने इस तरीके के कदम उठाए हैं, जैसे कि चाइना है, उसने भी अपनी करेंसी में व्यापार को बढ़ावा दिया है। इसी तरीके से अगर हम लोग कहें जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं तो इसी तरीके को अपनाते हुए अब इंडिया में भी रुपए में व्यापार को बढ़ावा दिया जा रहा है। तो इससे रिलेटेड मैं आप लोगों को सारी जानकारी देने वाली हूँ, लेकिन इसके पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ Exam Originals के यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जो आप लोगों को mppsc की प्रिपरेशन में काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित हो सकता है। तो चलिए अब हम लोग आज के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें, RBI जो है उसने जल्द ही एक ऐसी व्यवस्था बनाने का विचार प्रस्तुत किया है जिसके बाद जो भी ग्लोबल मार्केट है यानी कि जो अंतर्राष्ट्रीय बाजार होते हैं उनमें लेन देन के लिए dollar पर निर्भरता खत्म हो जाएगी और हम सीधे रुपए में कारोबार कर सकेंगे। तो इस तरीके की जो व्यवस्था है वो RBI बनाने के बारे में विचार कर रहा है। अब आप लोग मुझे एक आंसर दीजिएगा कि RBI जो है उसका गठन या फिर उसका जो राष्ट्रीयकरण है वो कब किया गया था। तो इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। अब हम लोग आगे बात कर लेते हैं कि इस तरीके के डिसीजन के पीछे कारण क्या था, यानी कि हमारी कंट्री जो है वो इतना बड़ा चेंज करने के बारे में क्यों सोच रही है, इसके पहले क्या कारण था, इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो जैसा कि अभी आप लोगों को पता ही होगा, रूस यूक्रेन जो युद्ध चल रहा है उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। वर्ल्ड की जो इकोनॉमी है उसमें काफ़ी कंट्रीज़ को काफ़ी ज़्यादा लॉस भी हो रहा है। तो इसी वजह से हमारी कंट्री पर भी इसका बहुत ज़्यादा असर पड़ रहा था। तो इसी वजह से ये जो डिसीजन है वो लिया गया है। अब अगर इसमें हम लोग बात करें हमारी कंट्री की जो मुद्रा है उसका, उस पर जो अमेरिका का करेंसी है, जो dollar है, उसका दबाव भी बढ़ने लगा था। यानी कि अगर हम लोग बात करें, क्योंकि रूस यूक्रेन युद्ध में हमारी कंट्री जो है उसने इनडायरेक्टली रसिया को सपोर्ट किया था, तो इसी वजह से अमेरिका जो है वो हम लोगों से या फिर हमारी कंट्री जो है उससे काफ़ी ज़्यादा नाराज़ देखने को मिल रहा था। और उसने जो रसिया है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा सैंक्शंस भी लगाए थे और हमारी कंट्री का रसिया के साथ काफ़ी ज़्यादा व्यापार देखने को मिल रहा था। इसीलिए अमेरिका ने रसिया पर सैंक्शन लगाए थे कि वो अब dollar में अपना व्यापार नहीं कर पाएगा। इसी वजह से हमारी कंट्री की जो मुद्रा है उस पर भी काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ने लगा था। पहले जो एक dollar होता था वो लगभग सत्तर रुपए के बराबर होता था, लेकिन अब जो है उसकी कीमत बढ़ती जा रही है और लगभग अब अस्सी रुपए के बराबर एक dollar पहुंचता जा रहा है। तो इस वजह से हमारी कंट्री जो है उसका जो करेंसी है उसका काफ़ी ज़्यादा हम लोग कहें मूल्य ह्रास हो रहा है। तो इसके बारे में भी आप लोग याद रख सकते हैं। तो ये भी एक काफ़ी बड़ी वजह है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें जो ग्लोबल मार्केट है उसमें तमाम प्रतिबंधों के बाद हालात ये बन गए कि dollar के मुकाबले रुपया जो है वो रिकॉर्ड नीचे स्तर पर चला गया। यानी कि पहले जो है वो जैसा कि मैंने अभी बताया रुपए की कीमत dollar के कंपेयर में क्या हुआ करती थी, लेकिन इस युद्ध की वजह से जो रुपया है उसकी कीमत लगातार गिरती जा रही है। इसके अलावा कई सारे देश ऐसे हैं जिनकी रुपए में दिलचस्पी बढ़ती जा रही है। तो इस वजह से भी rbi ने ये जो सिस्टम है उसको शुरू करने का विचार प्रस्तुत किया है। जैसे कि अगर हम लोग बात करें जब अमेरिका ने रसिया पर सैंक्शन लगाया था तो रसिया ने इंडिया से ये कहा था कि वो हमारी कंट्री में जो व्यापार है वो करना चाहेंगे। यानी कि वो जब रसिया ने सॉरी अमेरिका ने रसिया के ऊपर dollar के dollar में व्यापार करने पर सैंक्शन लगा दिया था, तो रसिया और इंडिया ने अपनी करेंसी जो है उसमें व्यापार करने का विचार प्रस्तुत किया था। तो इन सबको देखते हुए ही, यानी कि इसके अलावा और भी कई सारी कंट्रीज जो हैं उनकी भी दिलचस्पी हमारी देसी करेंसी में देखने को मिल रही है। तो इस वजह से ही हमारी कंट्री जो है वो इस तरीके का स्टेप उठाने के बारे में विचार कर रही है। तो इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। अब अगर हम लोग बात करें कि अगर इस तरीके का जो सिस्टम है वो लागू हो जाता है, यानी कि जो रुपए है वो भी अब एक एक इंटरनेशनल करेंसी बन जाती है, तो उसका हमारी कंट्री और बाकी कंट्री पर क्या-क्या प्रभाव पड़ेगा। अगर हम लोग इसके बारे में बात करें तो अगर ये लागू हो जाता है तो इसके बाद भारत जो है वो अपने आयात निर्यात का सेटलमेंट रुपए में कर सकेगा और ग्लोबल ट्रेडिंग सिस्टम में dollar और अमेरिका का दबाव ख़त्म हो जाएगा। यानी कि अगर हम लोग बात करें जो भी ग्लोबल मार्केट है उसमें ज़्यादातर हमें dollar का ही प्रभाव देखने को मिलता है। इसी वजह से अमेरिका जो है वो कई सारे देशों पर अपने अकॉर्डिंग सैंक्शन लगाता रहता है, क्योंकि अमेरिका जो है उसको पता है कि सारी कंट्रीज जो हैं वो इंटरनेशनल लेवल पर dollar में ही एक दूसरे के साथ व्यापार करती हैं। तो इस वजह से जिस कंट्री से भी उसकी नहीं बनती है या जिस कंट्री से भी उसके जो रिलेशन है वो ख़राब होने लगते हैं तो उनसे उनके ऊपर जो अमेरिका है वो सैंक्शन लगाने लगता है। लेकिन अगर हमारी कंट्री जो है वो रुपए को भी एक इंटरनेशनल करेंसी बना देती है तो इससे अमेरिका और dollar का दबाव जो है वो ख़त्म हो जाएगा और हम लोग अपनी करेंसी यानी कि रुपए में अपना इंपोर्ट और एक्सपोर्ट अच्छी तरह से एक दूसरे देशों को कर पाएंगे। इसके अलावा अमेरिका के साथ साथ जितने भी वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं उनका भी असर ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादातर ज़्यादातर जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, जैसे कि अगर हम लोग बात करें यूके हो गया, इसके अलावा और भी कई सारी यूरोपीय कंट्रीज़ हैं, वो इस मामले में अमेरिका का ही सपोर्ट कर रही हैं। तो अगर ये जो सिस्टम है वो लागू हो जाता है तो उससे वेस्टर्न कंट्रीज़ का भी असर ख़त्म होता हुआ दिखाई देगा। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें कि कई बार ऐसा हुआ है जब अमेरिका ने किसी देश पर प्रतिबंध लगाया है और भारत को उसका खामियाजा भुगतना पड़ा है। यानी कि अगर हम लोग बात करें अमेरिका के जिन भी देशों के साथ रिलेशन ख़राब होते हैं तो वो उन पर प्रतिबंध लगा देता है, तो इससे भारत को भी काफ़ी नुकसान होता था। जैसे कि अगर हम लोग बात करें जब ईरान के साथ अमेरिका का टकराव हुआ था तो उस आ, उस टाइम भी जो अमेरिका है उसने ईरान पर सैंक्शन लगा दिए थे, तो इस वजह से हमारी कंट्री को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ था, क्योंकि जो ईरान है वो हमारे लिए क्रूड ऑयल की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण देश देखने को मिलता है। लेकिन अमेरिका के इस सैंक्शन की वजह से ईरान से हमें कच्चा तेल खरीदने में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल आई थी। इसी तरीके से अभी प्रेजेंट टाइम में रूस और यूक्रेन के हालिया युद्ध की वजह से जब अमेरिका और यूरोप ने रूस पर प्रतिबंध लगाए थे तो भारतीय कंपनियां भी रूस के उत्पाद खरीदने में नाकाम रही थी, क्योंकि जैसा कि आप लोगों को पता होगा जो पेट्रोल है या फिर अगर हम लोग बात कहें जो गेहूँ है वो हमारी कंट्री में ज़्यादातर रसिया से ही इम्पोर्ट किया जाता है। लेकिन इन सैंक्शंस की वजह से हमारे देश को काफ़ी ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा था। तो इन समस्याओं से बचने के लिए ही हमारी कंट्री जो है वो इस तरीके का स्टेप उठाने जा रही है, तो इसके बारे में भी आप लोग याद रख सकते हैं। अब अगर हम लोग नेक्स्ट बात करें कि ये जो सिस्टम है या फिर ये जो नई व्यवस्था हम आ, जो rbi है वो लेकर आ रही है वो किस तरीके से कार्य करती है, अगर हम लोग इसके बारे में बात करें तो rbi ने कहा है कि जो नया सिस्टम है वो फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट यानी कि जिसे हम लोग फेमा कहते हैं उसके तहत बनाया जा रहा है। यानी कि अगर हम लोग सिंपल वे में बात करें कि दो ये जो नया सिस्टम लेकर आया जा रहा है उसकी देखभाल कौन करेगा या फिर वो किसके अंडर काम करेगा, तो वो फेमा यानी कि फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के द्वारा किया जाएगा। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें रुपए की जो कीमत है वो किसी भी संबंधित देश की मुद्रा के ग्लोबल फॉरेक्स मार्केट में चल रहे भाव के आधार पर तय की जाएगी। यानी कि अगर हम लोग बात करें, अगर हम लोग किसी भी देश के साथ व्यापार कर रहे हैं तो उसमें रुपए की जो दर रखी जाएगी वो क्या रखी जाएगी, वो इस आधार पर तय होगी कि उस देश में जो भी उसकी मुद्रा का ग्लोबल फॉरेक्स मार्केट है उसमें उसके भाव क्या चल रहे हैं, तो इस आधार पर रुपए की जो कीमत है वो तय की जाएगी। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें सौदे का जो सेटलमेंट है वो भारतीय मुद्रा में ही किया जाएगा। यानी कि अगर हम लोग सिंपल वे में कहें तो रुपए की कीमत इस आधार पर तय होगी कि जिस भी कंट्री के साथ हम लोग व्यापार कर रहे हैं उस कंट्री के ग्लोबल फॉरेक्स मार्केट में उस कंट्री की जो मुद्रा है उसका क्या भाव चल रहा है, तो उसके आधार पर रुपए की जो वैल्यू है वो तय होगी और फिर रुपए में व्यापार किया जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग इसे समझ सकते हैं कि रुपए की जो कीमत होगी वो किस आधार पर तय होगी, तो वो फॉरेक्स मार्केट में जो भी उसकी वैल्यू होगी उसके आधार पर तय की जाएगी। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें दूसरा इसमें किस सिस्टम की ज़रूरत पड़ेगी, तो इसमें एक वोस्ट्रो बैंक अकाउंट खोलने की ज़रूरत पड़ेगी। यानी कि एक नया बैंक या फिर नया अकाउंट खोला जाएगा जिससे एक दूसरे देशों के साथ रुपए में व्यापार किया जाएगा। तो अगर हम लोग कहें RBI के अकॉर्डिंग नया सिस्टम लागू करने के लिए भारत में अधिकृत बैंकों को वोस्ट्रो खाते खोलने की इजाज़त दी गई है। यानी कि अगर हम लोग कहें अब भारत का जो भी अधिकृत बैंक व्यापार से जुड़े देश के बैंक के साथ मिलकर रुपए का वोस्ट्रो खाता खोल सकेगा। यानी कि अगर हम लोग सिंपल वे में कहें तो इंडिया का ऐसा जो भी बैंक है जो कि व्यापार से संबंधित बैंक है, तो उस बैंक का एक वोस्ट्रो अकाउंट खोला जाएगा जिसमें ये एक्सचेंज हुआ करेगा। यानी कि अगर हम लोग कहें, जैसे हम लोग अगर रसिया से व्यापार कर रहे हैं तो रसिया की करेंसी क्या है, रसिया की करेंसी रूबल है। तो जब रसिया से हम लोग कुछ भी एक्स सॉरी इम्पोर्ट करेंगे तो वो जब हमारी कंट्री में आएगा तो हमारी कंट्री का जो वोस्ट्रो अकाउंट होगा उससे पेमेंट हुआ करेगा रसिया का। इसी तरीके से जब हम लोग रसिया को कुछ एक्सपोर्ट करेंगे तो रसिया का जो वोस्ट्रो अकाउंट हुआ करेगा उससे हमें रुपए में पेमेंट हुआ करेगा। तो इस तरीके से जो वोस्ट्रो अकाउंट है वो किसी भी कंट्री के बैंक और दूसरी कंट्री के बैंक के बीच में एक बैंक हुआ करेगा जो उनके एक दूसरे को पेमेंट किया करेगा। तो इस तरीके से इसके लिए एक नए अकाउंट जिसे वॉस्ट्रो अकाउंट कहा गया है वो खोलने की ज़रूरत पड़ेगी। इसी तरीके से अगर हम लोग कहें भारतीय निर्यातकों को संबंधित देश के बैंकों की ओर से खोले गए वॉस्ट्रो खाते से भुगतान किया जाएगा। यानी कि अगर कोई कंट्री हमारे देश में अपना जो सामान है वो इंपोर्ट करेगी तो हमारे वॉस्ट्रो अकाउंट से उसे पेमेंट होगा। उसी तरीके से अगर हमारी कंट्री को हमारी कंट्री से एक्सपोर्ट किया जाएगा तो हमारी सॉरी दूसरी कंट्री का जो वॉस्ट्रो अकाउंट होगा उससे हमारी कंट्री को पेमेंट किया जाएगा। तो ये जो सिस्टम है वो इस तरीके से काम करेगा। I hope अब आप लोगों को इससे रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। तो वीडियो को हम बस यहीं तक रखते हैं। आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा। इसके अलावा अगर कोई भी कंफ्यूजन हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। इसके अलावा आप लोग मुझे एक क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा कि प्रेजेंट टाइम में rbi के गवर्नर कौन है, तो इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। साथ ही हमारे चैनल पर आप लोग mppsc 2020 प्री और मेंस का पूरा कोर्स देखने को मिल जाता है, जिसमें लाइव वीडियो लेक्चर्स और स्टडी मटेरियल हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में देखने को मिल जाता है। साथ ही आप हमारा ऑफलाइन कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका नया बैच जो है वो 10 जुलाई से स्टार्ट हो चुका है। तो इस चैनल के अलावा आप हमारा ऑफलाइन बैच भी ज्वाइन करके अपनी mppsc की तैयारी को एक बेहतर दिशा दे सकते हैं। तो आज के वीडियो को हम बस इतना ही रखते हैं। आ, मिलेंगे अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।